सभी भक्तों को श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव, ओम नमः शिवाय। तो 10 मई शुक्रवार अक्षय तृतीया आखातीज का दिन। इस दिन विशेष दिन आपकी रोग मुक्ति के लिए या आपकी मनोकामना पूर्ति के लिए या भगवान शंकर को प्रसन्न करने के लिए सत्तू वाला उपाय अवश्य ही करें। अब सत्तू में किन चीज़ों का या किन वस्तुओं का उपाय किया जाता है? सबसे पहले तो तीन वस्तु जो सत्तू में उपाय में काम में आती है और सत्तू के तीन उपायों का मैं आपको वर्णन करूंगा। सबसे पहले तो जो जो आती है, अब आप बोलोगे भैया जो क्या होती है, जो क्या आप स्क्रीन पर देख रहे हो इसको बोलते हैं जो। आपके यहाँ पर इसको जिस भी नाम से जाना जाता हो, इसको खाने के काम में आता, ये खाने के काम में आती है। तो जो साथ में गेहूं और गेहूं के साथ में चना, इन तीन वस्तुओं को पानी में भिगोकर रात्रि भर अगले दिन सेक कर पीसा जाता है। उससे जो सामग्री का निर्माण होता है वो कहलाता है सत्तू। तो आपको अक्षय तृतीया यानी कि जो 10 मई के दिन पड़ रही है अक्षय तृतीया आखातीज, इस दिन भगवान शंकर को सत्तू जरूर समर्पित करना चाहिए। आपकी इच्छा के लिए, आपकी मनोकामना के लिए थोड़ा सा सत्तू जो कि पहला उपाय है, जरूर समर्पित करना चाहिए भगवान शंकर को। सत्तू जल में घोलकर या जल के साथ में आप थोड़ी सी उसमें शक्कर डाल लीजिए और वो भगवान शंकर को जरूर समर्पित करें वैशाख के पवित्र महीने में, क्योंकि ये वैशाख का महीना गर्म यानी कि गर्मी वाला होता है। भगवान शंकर को यदि आप सत्तू समर्पित करोगे तो वो भगवान शिव को शीतलता प्रदान करेगा, तो इसलिए सत्तू जरूर समर्पित करें। या फिर आप भगवान शंकर के मंदिर में थोड़ा सा सत्तू किसी पात्र में या फिर किसी कागज में या फिर किसी थैली में अवश्य ही रख के आए। यदि मंदिर के अंदर आपको पंडित जी मिल जाए तो उनको उस सत्तू का दान दे के आए और आपके घर परिवार के प्रत्येक सदस्य से सत्तू का दान दिलवाए। सत्तू का दान अवश्य ही करें। आखातीज के दिन थोड़ा सा सत्तू आप दान जरूर करें। यदि मंदिर के अंदर पंडित जी ना मिले तो फिर आप शिव जी के सम्मुख में सत्तू रख कर आ सकते हैं। इसी के साथ में आखातीज के दिन यदि मान लो आप मंदिर नहीं जा सकते तो आपके घर पर जो भी गाय आए या गाय का बछड़ा आए उसको सत्तू अवश्य खिलाए, सत्तू का दान अवश्य दे, उसको सत्तू अवश्य खिलाए। ऐसा क्यों? क्योंकि जब गौ माता को हम सत्तू खिलाते हैं तो गौ माता की हमारे ऊपर कृपा होती है और वे हमारे घर पर आने वाली सारी बीमारियों, सारे संकटों को स्वयं हर लेती है। अब सत्तू का ही अगला उपाय, यदि आप चाहते हो कि आपकी रोग मुक्ति हो तो एक कलश लीजिए, उसके अंदर जल भरिए। जल भरने के बाद में इसमें आपको सत्तू मिलाना है। सत्तू आप अपनी इच्छा अनुसार डाल सकते हैं। अब ज़रूरी नहीं आपको कलश बड़ा लेना हो, आप छोटी सी कटोरी भी ले सकते हैं, छोटा सा कलश भी ले सकते हैं। अब आपको क्या करना है, शिव जी के मंदिर में जाना है। शिव जी के मंदिर में जाके उस कलश का पूरा सत्तू, जिस जल में आपने सत्तू मिलाया वो सत्तू वाला जल शिव को समर्पित करो। नीचे एक पात्र लगा दो, नीचे एक पात्र लगा दो ताकि जो सत्तू है और सत्तू वाला जल है उस पात्र के अंदर आ जाए। अब इस पात्र के जल को घर पर लेकर लेकर आइए। यदि घर पर कोई व्यक्ति बीमार है तो उस व्यक्ति को ये सत्तू वाला जल अवश्य ही पिलाए, या यदि घर में कोई बीमार नहीं है, आप स्वयं बीमार हैं तो ये सत्तू वाला जल जरूर पिए। भगवान शंकर पे चढ़ाया गया सत्तू का जल, के सत्तू मिला हुआ जल आपके रोगों की मुक्ति के लिए, आपके शरीर के स्वास्थ्य के लिए अच्छा रहता है। अब यदि आपकी कोई मनोकामना है, उस मनोकामना को पूर्ण करने के लिए एक कलश के अंदर जल भरकर इसमें सत्तू डालकर जो बेलपत्री का वृक्ष हो आपके आसपास में, जो भी बेलपत्र का वृक्ष हो उसके नीचे जरूर समर्पित करें, और वो भी प्रदोष काल में। प्रदोष काल में सत्तू वाला जल यदि आप बेलपत्री के वृक्ष के नीचे समर्पित करते हो तो भगवान शंकर अति प्रसन्न होते हैं और आपकी मनोकामना को शीघ्र अतिशीघ्र पूर्ण करते हैं। क्योंकि बेलपत्री के वृक्ष की जड़ में भगवान शिव, माँ आद्यशक्ति और भगवान शंकर के कुल तेरह बच्चे विराजमान होते हैं और वह प्रसन्न होते हैं। तो इसलिए यदि समय मिले तो प्रदोष काल में अक्षय तृतीया यानी आखातीज के दिन आप जरूर से जरूर सत्तू वाला जल समर्पित करें बेलपत्र की वृक्ष की जड़ में। अब हम आपको बताते हैं अक्षय तृतीया के दिन मनोकामना पूर्ति उपाय। तो इसमें आपको क्या करना होगा, सबसे पहले तो कुल 108 अक्षत ले लेने हैं। 108 अक्षत लीजिए यानी कि अक्षत के दाने, चावल ले लीजिए 108। अब भगवान शंकर के शिवलिंग पे सबसे पहले तो आपको त्रिपुंड बनाना है। त्रिपुंड बनाने के बाद में ये सारे के सारे अक्षत अपने हाथ में रखकर आपकी जो भी कामना है उस मनोकामना को बोलकर भगवान शंकर के शिवलिंग पे चिपका दीजिए। सारे के सारे 108 दाने आपको एक साथ शिवलिंग पे चिपका देने हैं। चिपका के आ जाइए। मात्र तीन दिन लगेंगे और जिस मनोकामना से आप ये उपाय कर रहे हो उस मनोकामना को भगवान शंकर पूर्ण कर देंगे अक्षय तृतीया के दिन। अक्षय तृतीया का ही अगला उपाय जो कि है गर्भ की रक्षा के लिए। जैसे कि मान लीजिए आप गर्भवती हैं, आपने डॉक्टर को दिखाया, डॉक्टर ने जांच करी, जांच में बताया कि गर्भ सही नहीं है, ऑपरेशन का बोल दिया है। तो आपको क्या करना होगा, एक सफ़ेद कपड़ा लेना होगा अपने घर पर ही, और इसके लिए आपको एक सफ़ेद कपड़ा लेना होगा और इसमें एक हज़ार आठ, कितने, एक हज़ार आठ अक्षत रखने होंगे गिन के। और जब एक एक अक्षत आप रख रहे होंगे तो प्रत्येक अक्षत रखते समय आपको भगवान शंकर भगवान शंकर की शिव महापुराण का मूल मंत्र जो है, श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, वह बोलना है। तो एक हज़ार बार एक हज़ार आठ बार आपको श्री शिवाय नमस्तुभ्यम बोलना है और एक हज़ार अक्षत के दाने आपको रख देने हैं इस सफ़ेद कपड़े में। जब एक हज़ार आठ अक्षत के दाने आप रख दे, उसके बाद में एक बेलपत्र अवश्य रखिए इस एक हज़ार अक्षत, एक हज़ार आठ अक्षत के दानों पर। एक बेलपत्र रख के फिर इस कपड़े को ऊपर से ढककर, यानी कि ऊपर से पकड़कर भगवान शंकर के मंदिर के अंदर रख कर आ जाइए, यानी कि दान करके आ जाइए। इसके बाद जब दोबारा से आप जाएंगे अपने गर्भ की जांच कराने के लिए, तो उस गर्भ के लिए डॉक्टर कहेगा कि यह पूर्णतः स्वस्थ है। अक्षय तृतीया के दिन, आखातीज के दिन, प्रदोष काल में एक बार ये उपाय अवश्य कर ले, अपने अवश्य ही कीजिए अपने पूर्ण गर्भ के लिए। अब मैंने जो आपको उपाय बताया था आठ मई, नौ मई, दस मई और ग्यारह मई का, जो कि चार दिन करना था आपको संतान प्राप्ति के लिए। लेकिन कुछ माताएं बहनें बोल रही हैं कि हमारा उस समय रजस्वला धर्म है तो हम ये उपाय कैसे करेंगे, तो इसके लिए आपको एक जानकारी दे देता हूँ। तेईस मई तक वैशाख का महीना है, आपको कोई से भी चार दिन ले लेना है। अब जैसे मान लो आपका रजस्वला धर्म है तो आप आखातीज के दिन से इस उपाय को शुरू कर सकते हो। तो फिर आपको दस मई, ग्यारह मई, बारह मई और तेरह मई, ये चार दिन ये उपाय करने हैं। यदि मान लो बारह तेरह मई तक आपका रजस्वला धर्म रहता है तो उसके आप बाद आने वाले आप अगले चार दिन ले सकते हो। फिर उसमें पंद्रह मई, सोलह मई, सत्रह मई और अट्ठारह मई, ये चार दिन रहेंगे। एक पीपल का पत्ता बेलपत्री के वृक्ष के नीचे पिपलेश्वर महादेव के नाम से आपको समर्पित करना है और पिपलेश्वर महादेव के नाम से समर्पित करने के बाद में इसके ऊपर सात बार जल समर्पित करना है पिपलेश्वर महादेव के नाम से। और जल समर्पित करने के बाद इस पीपल के पत्ते को उठाकर लेकर आना है, गाय के दूध में उबालना है और उसके बाद में दूध को रात्रि को सोते समय पति और पत्नी को पी लेना है। पीपल के पत्ते को निकाल कर रख देना है दूध में से और किसी भी वृक्ष के नीचे इसको ठंडा कर देना है, यानी कि रख देना है। केवल चार दिन आपको वैशाख के कोई भी चार दिन ये उपाय करना है। अक्षय तृतीया से शुरू कीजिए, निश्चित रूप से आपको इस वैशाख के महीने में खुशखबरी जरूर प्राप्त होगी। सभी भक्तों को श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव।